2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर अब बीजेपी की तैयारी ये है कि कैसे उत्तर प्रदेश में पसमांदा मुस्लिम समाज को अपने साथ जोड़ा जाए। संघ भी इस तैयारी में जुट गया है। 2014 के जब लोकसभा चुनाव हुए तब पिछड़ों ने साथ दिया, बीजेपी सत्ता में आई। 2019 के लोकसभा चुनाव में दलितों का साथ मिला तो बीजेपी दोबारा सत्ता पर काबिज हुई और अब तीसरी बार 2024 में सत्ता पर काबिज होने के लिए बीजेपी की कोशिश है कि उत्तर प्रदेश में जो पसमांदा मुस्लिम समाज है उससे अपने साथ जोड़ा जाए। कुछ समय पहले संघ की तरफ से स्टेट यूनिट से ये पूछा गया कि उत्तर प्रदेश में 2014 से लेकर अब तक इस समाज का कितने फीसदी वोट बीजेपी के साथ आया है, जिसका जवाब देते हुए स्टेट यूनिट ने कहा कि केवल एक फीसदी वोट ही 2014 से अब तक बीजेपी के साथ आ पाया है। दरअसल इसके पीछे वजह भी है। चार करोड़ से ज़्यादा जो मुस्लिम समाज के लाभार्थी हैं केंद्र की, प्रदेश सरकार की योजनाओं की, उनमें भी 75 फीसदी पसमांदा समाज से ही आते हैं और इसीलिए अब बीजेपी की कोशिश है कि 2024 से पहले पसमांदा मुस्लिम समाज को अपने साथ जोड़ा जाए। अभी जो राष्ट्रीय कार्यकारिणी हुई तेलंगाना में, वहां प्रधानमंत्री ने कहा कि पार्टी के कार्यकर्ताओं को अल्पसंख्यकों के बीच जाना चाहिए। स्टेट यूनिट से पूछ भी लिया कि भाई आप पसमांदा समाज के बीच जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, उनको भी अपने साथ जोड़िए ताकि उनका भी सामाजिक उत्थान हो सके। और इसका उदाहरण उत्तर प्रदेश में दिखता भी है कि बीजेपी ने किस तरीके से फोकस किया हुआ है। जब आ, योगी 2.0 का गठन हुआ, मंत्रियों ने शपथ ली, उसमें सबसे ज्यादा चौंकाने वाला नाम कोई था तो वो दानिश आजाद अंसारी का था, पसमांदा समाज से आते हैं। तो उसके बाद आप देखिए जो उर्दू अकादमी, वहाँ जो चेयरमैन है वो भी पसमांदा समाज से आते हैं। इसके अलावा जो वक्फ बोर्ड है वहाँ जो चेयरमैन है वो भी पसमांदा समाज से आते हैं। यानी बीजेपी की कोशिश ये है कि 2014 की तरह, 2019 की तरह 2024 में भी अब पसमांदा मुस्लिम समाज को अपने साथ जोड़कर सत्ता पर तीसरी बार काबिज हुआ जाए, यानी जीत की हैट्रिक लगाई जाए। कैमरा जितेंद्र के साथ अनुभव शुक्ला, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।